हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने से प्यारे से यूट्यूब चैनल cbse adda 2.0 पर। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि अभिमान कोचिंग के डायरेक्टर Manish sir आज हमारे साथ जुड़े हैं और आज जिसे थोड़ा सा बातचीत सर से करते हैं। और हालांकि सर बीबीएस जो इंटरनेशनल स्कूल आपका रमौली में है, वहाँ पर सर एज अ टीजीटी काम कर रहे हैं और सर की कोचिंग भी चलती है अभिमान क्लासेस के नाम से रमौली में ही। और आइए आज सर से बात करते हैं, थोड़ा सा दो शब्द बात मुलाकात हो जाए। आज हमारे स्टूडियो पर आए हुए थे और सर से मिल करके बात करके मुझे तो बड़ा अच्छा लगा और आप लोगों के बीच भी सर के माध्यम से कुछ वार्तालाप करते हैं। तो सर सबसे पहले मैं पूछना चाहूँगा कि सर जो आपकी अभिमान जो कोचिंग है सर कितने सालों से आप चला रहे हैं सर?
लगभग सर तीन साल हो गया, मगर अब नाम से नहीं था, बस ऐसे नाम, बस कोचिंग चल रहा था।
अच्छा तीन साल। हम्म, अच्छा अच्छा। अच्छा कोचिंग चल रहा था, अब नाम से हो गया, बैनर पोस्टर पूरा लग गया।
हाँ, अब नाम से हो गया। अब बैनर पोस्टर तीन चार दिन में सब कुछ हो जाएगा।
अच्छा सब कुछ हो जाए, मतलब प्रोसेस में चल रहा है।
हम्म प्रोसेस में चल रहा है।
अच्छा
वैसे चल रहा था मगर दूर को वजह से थोड़ा सा बच्चे ट्रैवल नहीं कर पा रहे थे, आ नहीं पा रहे थे हमारे यहाँ।
अच्छा अच्छा हाँ।
मगर अब जब स्कूल के बगल में है और एज एज ए टीचर मैं B B S international school में पढ़ाता हूँ, तो फिर उसके वजह से क्या है कि अब लोग जुड़ रहे हैं फिर।
हम्म हम्म हम्म।
हम्म।
चलिए सर, और सर आपके स्कूल में सर कितना चैप्टर ख़त्म हो गया मैथ का?
सर दस चैप्टर हो गया है मैथ में।
अच्छा दस चैप्टर पूरा कंप्लीट कर डाले हैं, बाकी रिवीजन चल रहा है।
हम्म कंप्लीट हो गया है, बाकी रिवीजन चल रहा है।
अच्छा sir, half yearly exam sir हो गया कि मतलब अभी नहीं?
नहीं, हम लोग के अभी अट्ठाईस सितंबर से है।
अच्छा अट्ठाईस सितंबर से हाफ ईयरली एग्जाम आपका स्टार्ट हो रहा है, बाकी P T two P T first ये सब तो हो गया, वाला दूसरा हो गया, हाफ ईयरली ट्वेंटी एट से स्टार्ट हो रहा है।
हम्म हम्म। हाँ, पहला दूसरा हो गया। हम्म हम्म।
चलिए ठीक है सर। और सर पूछना चाहूँगा कि सर एक चीज़ बताइएगा सर, कभी कभी चीज़ें होती हैं कि जो आज के डेट में सर पढ़ाई का जो स्तर है हाँ सर गिरता जा रहा है सर, वाकई सर गिरता जा रहा है sir, as a teacher sir आप बोल सकते हैं सर।
हाँ, मतलब माहौल के हिसाब से है कि यदि घर से रिलेटेड अच्छा यदि माहौल मिल रहा है तो फिर बच्चे में प्रोग्रेस होगा।
जी। हम्म।
यदि घर से माहौल यदि सही से नहीं मिल रहा है तो फिर उनके लिए डिक्रीमेंट है ज़्यादा, डिक्रीज ज़्यादा करेंगे।
अच्छा। हाँ।
और यदि स्कूल बच्चा यदि खुद यदि एक्टिव है तो फिर उसके लिए सबसे अच्छा चीज़ है।
अच्छा अच्छा। हम्म। हम्म।
और मगर मेरे हिसाब से घर का माहौल सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और हर तरीके से।
अच्छा सर। अच्छा।
यदि बच्चा कमज़ोर भी है कोई बात नहीं, मगर घर का माहौल सही बना है तो फिर उसके लिए सबसे अच्छा है।
हम्म। अच्छा अच्छा।
हर चीज़ नहीं ज़रूरी है कि यदि आप बहुत तेज़ हैं तभी आप टिके रहेंगे, ऐसा नहीं है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
आप यदि अच्छे रहेंगे तो समाज में या घर पे, घर ही सबसे बड़ा समाज है।
हाँ। हाँ हाँ।
यदि वहाँ आप अच्छे रहेंगे तो फिर हर जगह आप बेहतर रहेंगे।
हम्म। अच्छा सर, जनरली होता क्या कि क्लास में लगभग चालीस या पैंतालीस की बैच होती है, मिनिमम पैंतीस बच्चे होते हैं, या तो मैक्सिमम अगर देखा जाए तो फोर्टी फाइव से अधिक आप नहीं कर सकते, चालीस से अधिक नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म नहीं नहीं।
तो जनरली होता है क्या सर कि आप लोग नोटिस किए होंगे सर कि अगर मान लीजिए चालीस के स्टूडेंट, तो चालीस में से सर पढ़ने वाले बच्चे कितने, जो अच्छे कैटेगरी है सर, कितने होते हैं मैक्सिमम आपकी नज़र में?
लगभग मैं उसमें प, जो प, हमारे नज़र में जो है पच्चीस, बीस पच्चीस बच्चे जो हैं वो अच्छे से सुनते हैं और दस बारह बच्चे जो हैं बस टाइम पास करते हैं कि किसी तरह क्लास आए और क्लास निकल जाए।
हम्म हम्म
और और उसमें जो पच्चीस बच्चे होते हैं और कुछ बच्चे उनको मोटिवेट किया जाता है पढ़ने के लिए तो दस पाँच बच्चे बच जाते हैं, मगर वो दस बच्चे और जुड़ते हैं।
अच्छा। हम्म
कंडीशन उनके साथ ये हो जाता है कि जो उसके बाद जब निकलते हैं घर से तो फिर वहाँ से वो फिर उस चीज़ को छोड़ना शुरू कर देते हैं।
हम्म हम्म
मतलब अब घर पे गए, फिर बाकी काम किए, मोबाइल यूज़ किए, फिर वो रिवीजन नहीं कर पाते।
हम्म
जब दोबारा आते हैं क्लास में फिर वो पीछे का जो चीज़ है वो छूट जाता है उनसे।
हम्म हम्म
यही प्रॉब्लम उनका सब है, उनके बच्चे जो वीक हैं।
हम्म। हाँ, चलिए सर ये माहौल है। मेन चीज़ सर आपने बताया जो गार्जियन का, सर गार्जियन का सर अहम भूमिका है सर।
गार्जियन का सपोर्ट ज़रूरी है।
हम सर हम लोग हमेशा कोशिश करते हैं सर पढ़ाने का, बच्चों को करने का।
हम्म।
देखिए आपको भी पता है सर कि एकदम सी बी एस ई ने मारना पूरा वर्जित कर दिया है। अब पहले जैसे ही जो पिटाई होती थी अब सारी पिटाइयाँ बंद है, सब कुछ बंद है।
हम्म। हम्म।
यहाँ तक कि अब बहुत ऊँची आवाज़ में बहुत डांट भी नहीं सकते ना, आप क्लास के बाहर बच्चों को निकाल सकते हैं, या कंप्लीट कॉपी नहीं किया तो बच्चों को बाहर निकाल के पनिशमेंट, किसी भी प्रकार का पनिशमेंट देना सख्त वर्जित है।
नहीं।
यहाँ तक कि आप मेंटल पनिशमेंट भी नहीं दे सकते।
नहीं।
शारीरिक दंड तो ठीक ठीक है, फिजिकल पनिशमेंट, लेकिन आप मेंटल पनिशमेंट भी आपको देना अलाउ नहीं है। जैसे आप बार बार टोकना किसी बच्चे को, बार बार कहना, प्रेषित करना, ठीक है, मतलब कि ऐसी कोई केसेस ना आप नहीं कर सकते जिससे बच्चा सुसाइड कर ले या फिर ऐसी कोई स्थिति, मानसिक स्थिति उसकी ना आ जाए। मतलब हर प्रकार से आप बंधित हैं, ठीक है। हमारे टीचर्स को हर प्रकार से क्या कर दिया है, बॉन्डेज में कर दिया गया, बंधित उसको कर दिया है भाई कि आप ऐसा नहीं कर सकते। बच्चा पढ़ रहा है ठीक ठीक, नहीं पढ़ रहा आप समझा के पढ़ाने की कोशिश करते हैं, मारना पीटना सब कुछ नहीं है। उसी का जानते हैं बच्चे क्या भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं सर।
हम्म
टीचर क्या मारने से बच रहा है, टीचर तो मार नहीं सकता, ठीक है।
हम्म। नहीं।
अब बच्चे के क्या सोच रहे हैं, उसे मारना तो सर को है नहीं, क्लास में जाएँगे काम नहीं भी किए रहेंगे तो क्या ही कर लेंगे, मारना पीटना तो है, मारते पीटते हैं या ही नहीं। इससे बच्चों का जो मनोबल है थोड़ा सा बढ़ के और पढ़ाई का लेवल से एकदम डाउन होता जा रहा है। गार्जियन खूब पैसा फूक रहा है।
हम्म।
कभी कभी बड़ा तकलीफ होती है इस बात की ना सर कि गार्जियन, ठीक है, आउटपुट बच्चों को नहीं मिलता।
नहीं, पैसा मिलता है उसका आउटपुट नहीं मिलता थोड़ा भी।
तो बीइंग ए टीचर सर आप समझ सकते हैं कि जैसे माँ बाप अपने बच्चों की केयर करते हैं, वैसे जो टीचर्स होता है सर वो भी अपने बच्चों को उतना ही सर भला चाहता है जितना माँ बाप चाहते हैं। क्योंकि बच्चा अगर नहीं पढ़ रहा है सर तो टीचर्स को कहीं ना कहीं तकलीफ होती है। माँ बाप नहीं, माँ बाप को नहीं पता कि जो हमारा बच्चा है क्या कर रहा है, पढ़ रहा है कि नहीं लिख रहा है, लेकिन हाँ टीचर्स को हर एक बात पता होती है उसकी, आप क्या कर रहे हो, कितना पढ़ने में ठीक हो, क्यों ना, सारी चीज़ पता होती है, ठीक है।
यस। सारा कमी पता है।
लेकिन टीचर भाई कारण बस भाई बंधनों में बंधा हुआ है, टीचर्स डायरेक्ट गार्जियन को नहीं बता सकता कि आपका बच्चा ऐसा कर रहा है, ठीक है, ये कर रहा है, तो बहुत डायरेक्ट खुल के नहीं बता पाता, कहीं ना कहीं चीज़ें होती हैं, ठीक है।
और बच्चा इसी का फ़ायदा उठा करके अपना मनमानी अपना आता जाता है। और यहाँ तक आपको पता होगा सर कि कॉपी चेक करने जाते होंगे तो आपको पता होगा 200 कॉपी में से सर ठीक है दो चार कॉपी ऐसे सत्तर प्लस जाती हैं, बाकी सबका वही मतलब आठ दस पंद्रह, बहुत सारे फेल होते हैं, कंपार्टमेंट लगता है।
नहीं डाउन हम्म
आप ही स्कूल में देख लीजिए वो जो पढ़ने वाले नहीं होंगे तो बहुत सारे का कंपार्टमेंट लगता होगा। तो ये सब सारी चीज़ें होती रहती हैं। तो यही होता है कि देखिए भाई मेन चीज़ है कि गार्जियन का रोल कैसा है। गार्जियन का रोल अच्छा रहेगा, अच्छे से केयर कर रहा है, ट्यूशन कोचिंग लगवा के, के पूरी जांच रहा है कि नहीं क्या हमारा कितना नंबर है, क्या कैसे है।
भेजना ज़रूरी नहीं है।
हाँ भेजना जरूरी ना, मैं केयर करना मेन है कि बच्चा क्या कर रहा है, सर से बातचीत करना, ठीक है सर हमारा बच्चा पढ़ने में कैसा, क्या रिस्पॉन्स है और कितना मेहनत करना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
अपना गार्जियन एक्टिव रहेगा तो बच्चा उनका बहुत अच्छा करेगा, अगर गार्जियन एक्टिव नहीं है तो बच्चा ठीक है सर आप समझिए सर, तो पढ़ाई किसको अच्छी लगती है आप ही बताएं।
नहीं।
अगर आपको कह दिया जाए चार घंटा पढ़ने के लिए सर, तो होता है ना कि नहीं मन करता पढ़ने का ना।
नहीं किसी
उसी प्रकार से जो बच्चे छोटे होते हैं उनको पढ़ाई के लिए थोड़ा सा केयर करना पड़ेगा, सही मार्ग दिखाना पड़ेगा।
नहीं
जब उनको चीज़ें समझ में आने लगेगी तो आपको कहना नहीं पढ़ना पड़ेगा पढ़ने के लिए।
हम्म।
लेकिन अगर उनका बेसिक ख़राब हो गया तो आगे आप कितना ही प्रयास करें उनका ठीक है आगे सही होने वाला नहीं है, ठीक है।
नहीं।
लाइफ लास्ट में वही है, बर्बादी की तरफ जाएगी। तो बेसिक सही होना चाहिए। और हमारी रिक्वेस्ट है पेरेंट्स से, गार्जियन से रिक्वेस्ट मैं करता हूँ कि आप अपने बच्चों का वन से लेकर एट तक अपने बच्चों का बहुत केयर करिए, ट्यूशन से लेकर कोचिंग से लेकर जो भी हो सकता है, जो भी बन बन सकता है आप लोगों से प्लीज़ उनको दिलवाइए, प्रोवाइड करवाइए। टीचर से आप बात करिए कि हमारा बच्चा पढ़ना में कैसा है, क्या कर रहा है, क्या कमी है, क्या चीज़ है, डायरेक्ट टीचर से आप बात करिए, ठीक है। और आपका बच्चा अगर टीचर्स के दबाव में रहा, आपके दबाव में रहा तो जा आगे जाके अच्छा काम करेगा, अदरवाइज़ बस आप पैसा भरे जा रहे हैं, ना टीचर से कोई बातचीत करना, वैसे ही आना जाना बच्चे का लगा है, ठीक है। तो देखिएगा आने वाला समय जो टेंथ हो या ट्वेल्थ हो, आपको रिजल्ट बता देगा कि हमारा बच्चा का परफॉर्मेंस कैसा है। बाकी आगे जीवन देख ही रहे हैं कितना लोग पढ़ लिख करके भी देखिए बैठे हैं। अगर मैं आप ही आप ही को बोलूँ, जैसे लोग कहेंगे ना सर लोग पढ़ाते हैं, भाई देखिए आप ही का हर एक सब्जेक्ट आता है, जनरली हर एक सब्जेक्ट आप इंग्लिश भी पढ़ा लेते हैं, हिंदी भी, बाकी आपका मैथ भी पढ़ा लेते हैं, बायोलॉजी भी पढ़ा लेते हैं, सब चीज़ पढ़ा लेते हैं, फिजिक्स भी पढ़ा लेते हैं, केमिस्ट्री भी पढ़ा लेते हैं आप।
मैं साइंस असिस्टेंट
लेकिन होता क्या, फिर भी देखिए नौकरी, आप ही मुझे बताइए, फिर भी नौकरी मिली नहीं मिली।
नहीं।
अभी आदमी प्रयासरत न है, ठीक है। तो सोचिए उन बच्चों का क्या होगा कि जो बच्चे एकदम नहीं पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, एकदम कुछ नहीं जा रहे, उनका भविष्य आगे चल के कैसा होगा। हम लोग तो मान लीजिए कुछ ज्ञान है, पढ़ पढ़ा करके अपना जीवन यापन कर रहे हैं, कम से कम एक नौकरी है, हो जा रहा है।
हम्म।
बाकी उसके पास सोचिए कि जिसके पास कोई टैलेंट नहीं है ना पढ़ाने का, ठीक है, वो आखिर में क्या करेगा। कोई कंपनी वंपनी में भी कहीं अगर जाता है तो भी आपका बहुत कम पैसा मिलेगा, बहुत सारी चीज़ें का सामना करना पड़ेगा। सोचिए कितना हार्डवर्क करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से, ठीक है, याद रखिए कि अगर पढ़ाई है बहुत अच्छी खासी नहीं तो आपके पास कोई ना कोई टैलेंट वैसा होना चाहिए जिससे आप अपनी जीवन आपका आगे चल के कर सकें, नहीं तो आने वाले समय में आपको बहुत ही, ठीक है, कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। क्योंकि जीवन है सर, ये सब कंपटीशन वाला जीवन है। जो अच्छा काम करेगा नौकरी उसके हाथ में होगी, जो अच्छा काम नहीं कर पाएगा, जिसके पास टैलेंट नहीं होगा, उसकी नौकरी हाथ में होने वाली नहीं है।
नहीं दिक्कत होगा फिर।
तो ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप जो गार्जियन हम लोगों को सुन रहे हैं, अपने बच्चों का प्लीज़ वन से लेकर टेन तक आप पूरा निगरानी देखें, पूरी अच्छी तरह से उनका केयर करें, टीचर से मेन चीज़ बात करें, उनको कोचिंग ट्यूशन के लिए भेजें।
हर एक प्रकार से उनकी मदद करें, नहीं तो बच्चा एक बार हाथ से अगर निकल गया, ठीक है, तो दस ग्यारह बारह में जाएगा तो उसको आप ना आप सुधार सकते हैं ना टीचर सुधार सकता है, ठीक है। ये हम लोगों के बस का नहीं है कि नहीं जब बिगड़ गया, बेसिक ख़राब हो गया तो कोई नहीं सुधार सकता, क्योंकि to teachers to the point बात करेगा। बेसिक पूरा ख़राब किए कहाँ से मेरी बातें समझ में आएँगे, ठीक है, कवर नहीं हो पाएँगे।
सारे चीज़ कवर नहीं कर नहीं किया जा सकता।
तो इसलिए केयर करना गार्जियंस का बहुत ज़रूरी होता है। और किसी भी बच्चे का भविष्य बनाने में गार्जियन का महत्वपूर्ण रोल होता है, क्योंकि टीचर्स आपको अपने क्लास तक ही सीमित पढ़ा रहा है, उसके बाद आपका बच्चा क्या कर रहा है ये नहीं जानता, ठीक है, टीचर। लेकिन गार्जियन, ठीक है, आपके समकक्ष में गार्जियंस बहुत समय तक बिताता है, तो आपको पता होना चाहिए कि बच्चा क्या कर रहा है, कितने घंटे पढ़ाई कर रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, इसलिए आप प्लीज़ केयर करिए अपने बच्चों का। बाकी हम लोग तो हैं ही, कोई कंप्लेन होती है आप टीचर्स, किसी भी टीचर्स जो पढ़ा रहा है उससे आप संपर्क करिए, बातचीत करिए, बातचीत हमेशा करते रहिए, बच्चा भी डरेगा, अच्छा सर से बातचीत होती है पापा से, कोई गलती करेंगे तो सर कॉल लगा के कर देंगे। तो ये बच्चे के अगर मन में डर बना रहा तो बच्चा ऑटोमेटिक पढ़ेगा। कुछ बच्चे सर डर बनाने की कोई ज़रूरत नहीं, बड़ी उत्सुकता से पढ़ते हैं, बहुत मन से पढ़ते हैं, खुद कोचिंग आते हैं।
हम्म।
जैसे हम लोगों का क्या था, खुद की उत्सुकता थी पढ़ने की, तब ना पढ़े।
यस।
गार्जियन का कितना तो बहुत ज़्यादा दबाव नहीं था, लेकिन हम लोगों के अंदर उत्सुकता थी, लेकिन सबके अंदर ही नहीं होती है।
सही बात सर।
केयर करने से, ठीक है, कुछ बच्चे बहुत अच्छे हो जाते हैं।
मेरे साथ मेरे साथ ये से, सेम चीज़ हुआ। मैं भी एकदम एवरेज लड़का था, एवरेज से भी बिलो, क्योंकि क्रिकेट मेरे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि टेस्ट मैच देखना, हर बॉल एक एक, अब जिस दिन टेस्ट मैच शुरू होता था मैं उस दिन एब्सेंट हो जाता था किसी न किसी बहाने से।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
तो उस चीज़ से मेरा तो अच्छा ये था कि एकेडमिक पढ़ाई अच्छा रहा, केंद्रीय विद्यालय से पढ़ा, मगर मैं पढ़ाई पर ध्यान नहीं दिया ज़्यादा, इस वजह से थोड़ा सा दिक्कत हुआ।
हाँ। हम्म।
फिर मगर दो तीन साल से, चार साल से जब से चहनिया आया हूँ, वो मेरे लिए वरदान के समय समान हो गया है।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ आकर के ज़्यादा मेहनत किया और उसके बाद बीटेक के समय में भी ज़्यादा क्रिकेट खेलना, फिर बाकी कम पढ़ाई करना, ना इतना ही बस पढ़ाई करना जिस बस निकल जाए बस, तो वो वाला चीज़ मेरे साथ रहा।
अच्छा अच्छा। अच्छा। हाँ। हम्म। काम हाँ।
तो मैं ये चीज़ महसूस करता हूँ कि ज़रूरी है कि आप बाद में उठे और उससे पहले कोई उठा रहा है तो उस समय आप उठ जाइए, बेटर रहेगा, नहीं तो फिर ज़्यादा आपको दिक्कत होगा और वो संघर्ष ज़्यादा दिखेगा तो फिर बाद में आपको सही रास्ता नहीं मिल पाएगा फिर, क्योंकि टाइम निकल जाएगा।
हाँ। और ये तो बेहतर होगा ना, तो ज़्यादा संघर्ष करना पड़ेगा। हाँ। जी। जी सर। हाँ बहुत अच्छा।
और और क्लास का है सर कि किसी न किसी दिन मैं क्लास बोल करके सर से किसी दिन एक तरह का मैराथन तीन चार घंटे का एक चैप्टर मैं पूरा कराऊँगा।
अच्छा।
कोई भी चैप्टर जो भी सर को लगेगा कि नहीं ये चैप्टर हमको पूरा करा दीजिए, तो मैं एक चैप्टर पूरा कराऊँगा सर को।
हम्म। सर पीपीटी तैयार है सर, ट्रिग्नोमेट्री की पीपीटी तैयार है, बाकी बहुत सारे चैप्टर की पीपीटी तैयार है सर, जब इच्छा करे आप आ सकते हैं।
नहीं, मैं एकदम मैं आकर के एक दिन पूरा आपके लिए तीन चार घंटे का पूरा एक दिन का मैराथन, कि जिससे मुझे भी लगे कि बच्चे मुझे थोड़ा बहुत जाने, क्योंकि अभी थोड़ा बहुत ही जान रहे हैं।
जी सर। जी सर। हाँ जी सर। नहीं नहीं सर, ऐसी बात नहीं, चीज़ें बहुत लोग जानने लगेंगे सारे बच्चे सर।
और और अभी कुछ दिन में ही मतलब कोचिंग तो मार्च से ही सेशन से शुरू हो रहा है, सुरतापुर में है अभिमान क्लासेस।
हाँ सर। हम्म। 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 हम्म।
तो फिर इसका जो है अगले सेशन भी जो टेंथ का है वो मार्च से ही शुरू हो जाएगा, एक महीने पहले से।
हम्म।
तो जिसको जैसे जैसे ज्वाइन होना है वो आ सकता है, डेमो दे सकता है, फिर सारी चीज़ें और आने के बाद पता चलेगा कि नहीं पढ़ाई हो रहा है कि नहीं उस तरीके से।
हम्म। हम्म।
तो वो ज़रूरी है क्योंकि हम लोग बोर्ड वाइज ही पढ़ाते हैं, बोर्ड वाइज और कुछ न कुछ चीज़ें उनके साथ ऐड होती हैं कि कुछ अच्छा चीज़ सीखें, क्योंकि हर चीज़ ज़रूरी नहीं है कि बंधन में ही रह के रहना है, क्योंकि उसके बाद भी जो भी चीज़ें पूछते हैं बुक वाइज नहीं है कि हमने एक चीज़ पढ़ा दिया फिर अब बुक कहीं से भी क्वेश्चन आए आप पुटअप कर सकते हैं, उसको सॉल्व कर सकते हैं अच्छे तरीके से, क्योंकि पैटर्न आपको अच्छा आना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
वही है, और सर का सपोर्ट है हमारे साथ हमेशा मिला है।
बिल्कुल बिल्कुल जी सर जी सर। और सर आज जुड़ने के लिए सर, बात करने के लिए Manish sir आपका तहे दिल से शुक्रिया sir.
और C B S E Adda 2.0 को भी सपोर्ट करें अच्छे से, सर का भी थोड़ा सा वो हो जाएगा, क्योंकि बहुत मेहनत करते हैं, वो मैं देख रहा हूँ आकर के।
जी। हम्म।
मैं तो कभी यहाँ आया नहीं था, पर लग रहा है कि नहीं बहुत ज़्यादा मेहनत है।
हम्म।
ठीक है।
चलिए चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर बात करने के लिए सर, शुक्रिया सर।
ठीक
और ऐसे ही सर आप लोग प्यार दुलार बना रही है, जितने भी बच्चे हैं सर को Manish sir को जानने वाले, बाकी हमको जानने वाले, और आप लोग यूट्यूब पर या इंस्टा पर या फिर एफ पर कहीं भी आप लोग देख रहे हो तो प्लीज़ फॉलो करें, सपोर्ट करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें।
करें।
बच्चों आज के लिए इतना ही बच्चों, जय हिंद बेटा।
ठीक।